Hello everyone, I welcome to all of you in this video. So in this video today we will discuss important waterfall of Jammu and Kashmir. So guys, आज का ये लेक्चर जो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है, JKSSB exams point of view से अगर देखा जाए तो ये लेक्चर काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि इसमें से तो क्वेश्चन एग्ज़ाम में बनते ही बनते हैं। तो अगर आपने यूनियर असिस्टेंट के एग्ज़ाम देखे होंगे और भी कोई एग्ज़ाम देखे होंगे, अभी रिसेंटली जो एग्ज़ाम एपटेक द्वारा कंडक्ट किए गए उसमें भी ये क्वेश्चन आपको दिखे होंगे, ज़रूर दिखे होंगे, बट JKPSC के एग्ज़ाम में आपको नहीं दिखे होंगे। और क्योंकि उसमें तो J&K का जीके का पोर्शन तो इंक्लूड था ही नहीं, तो इसलिए यही रीज़न रहा कि उसमें J&K के क्वेश्चन नहीं पूछे गए। सो आज के इस वीडियो में हम करेंगे important waterfalls of Jammu and Kashmir जितने भी हैं उनको पूरे डिटेल डिस्कशन के याद किया जाएगा। सिर्फ एक ही लेक्चर में इसको कंप्लीट कर दिया जाएगा और लास्ट में आप इस लेक्चर को देख के सभी बच्चे इस क्वेश्चन का आंसर जो होगा वो कमेंट बॉक्स में बताएंगे कि which waterfalls means the bluest snakes in J&K। तो सबसे पहले आपने ये लेक्चर देखना है, लास्ट में आपने इस क्वेश्चन का आंसर करना है, जो कि आपने लास्ट में भी आपको क्वेश्चन दिखाया जाएगा। सो इसका आंसर जो भी बनेगा वो आपने लास्ट में कमेंट बॉक्स में कर देना। तो वीडियो को लाइक कर दो सबसे पहले, चैनल सब्सक्राइब नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। सो चलो फिर करते हैं वीडियो स्टार्ट। और अभी तक जिन बच्चों ने भी लाइक नहीं किया वीडियो को, तो रिक्वेस्ट है आपसे वीडियो को लाइक ज़रूर कर दिया करो। तो सबसे पहले जो हमारा वाटरफॉल आता है वो आता है नूरी छाम। नूरी छाम जो है ये है कहाँ पे, इसके बारे में यहाँ पे बात की जाएगी। अब जो इनमें से एग्जाम में पूछा गया होगा वो भी मैं आपके साथ ज़रूर शेयर करूँगा। सो सर यहाँ पे सबसे पहले देखो तो ये नूरी जो छाम है ये है क्या है, situated in the Poonch district. दोस्तों ये पुंछ डिस्ट्रिक्ट में लोकेटेड है और head waters of the Poonch river in J&K। तो ये जो हेड वाटर्स यानी कि पुंछ रिवर जो है J&K में, उसका ये पानी रहता है। Also called the milky waterfalls, most and most important कि नूरी छम को ही हम मिल्की वाटरफॉल कहते हैं J&K में। और मिल्की जो वाटरफॉल है कौन सी डिस्ट्रिक्ट में लोकेटेड है, पुंछ डिस्ट्रिक्ट में लोकेटेड है। तो ये क्वेश्चन यहाँ से इंपॉर्टेंट बन जाते हैं। एक क्वेश्चन आपका पुंछ डिस्ट्रिक्ट से हो गया, दूसरा क्वेश्चन आपका मिल्की वाटर से हो गया, तीसरा क्वेश्चन हो गया कि किस वाटरफॉल को मिल्की वाटरफॉल कहते हैं J&K में, ठीक है। सो ये भी एक जो नाम था इसका आफ्टर द मुगल क्वीन जो नूर जहां थी उनके नाम पर इसका रखा गया, the wife of emperor Jahangir. दोस्तों ये जो आपका नूरी छाम्ब है ये मुगल रोड जो है आपका उसी के रास्ते से, क्योंकि उस टाइम तो जो एम्पायर थे मुगल थे वो उसी रास्ते से जाते थे कश्मीर को, तो वहाँ पे ही जाते ही रास्ते में ये पुंछ वाली साइड में है आपका नूर छाम्ब। तो यहाँ पे क्या बोला गया कि नूरजहाँ जो थी wife of the emperor Jahangir use to bath in the waterfall, तो यहाँ पे वो बात किया करते थे, इसीलिए इसका नाम नूरजहाँ नूरी छम्ब रखा गया है और इसको नूरी अबशर के नाम से भी जाना जाता है। याद रखना ये तीन चार जो लाइनें मैंने आपको बताई एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और एग्जाम में पूछी भी गई हैं। जी हाँ दोस्तों, डायरेक्टली क्वेश्चन पूछा गया था यूनियर असिस्टेंट के एग्जाम में कि नूरी छम जो है वो कौन सी डिस्ट्रिक्ट में लोकेटेड है। So is very important.
सो नेक्स्ट नेक्स्ट यहाँ पे देखिएगा सियाड़ बाबा वाटरफॉल। सो ये भी चीज़ काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि सियाड़ बाबा जो वाटरफॉल है कौन सी डिस्ट्रिक्ट में, ये क्वेश्चन पूछा भी गया था, ये भी रियासी डिस्ट्रिक्ट में है। सियाड़ बाबा टेम्पल यहाँ पे लोकेटेड है on the Chenab river in Kotla village Reasi में। याद रखना ये जो चेनाब रिवर है ये इनके पास ही है और रियासी में लोकेटेड है, और सियाड़ बाबा जो है वाटरफॉल आपका रियासी डिस्ट्रिक्ट में लोकेटेड है। तो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। फ्रेंड्स नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट देखो बाबा डांसर, ये क्वेश्चन अब एग्जाम में पूछा गया था कि बाबा डांसर जो है ये कौन सी डिस्ट्रिक्ट में है, तो ये आपका रियासी डिस्ट्रिक्ट में लोकेटेड था, ठीक है। It is located near the Karua, Karua lake है वहाँ पे, near the village Karua, Karua में नाम की जगह वहाँ पे लोकेटेड है। तो अब बाबा डांसर के बारे में मैंने जो स्टोरी थी वो आपको रियासी डिस्ट्रिक्ट वाइज सीरीज़ में मैंने बताई गई है। अगर आपने हमारी डिस्ट्रिक्ट वाइज सीरीज़ नहीं देखी है तो उसको ज़रूर देख लीजिएगा, क्योंकि आपको उससे बहुत ही ज़्यादा बेनिफिट मिलने वाला है। बहुत ऐसी चीज़ें हैं जो कि आपको डिस्ट्रिक्ट वाइज नहीं पता होंगी, उस वीडियो को, उन बीस की बीस लेक्चर को देखो, वो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा एग्जाम में हेल्प कर सकते हैं। देखो दोस्तों कि जैसे आप पता है कि क्लास फोर्थ की रिक्रूटमेंट भी अभी आने वाली है, सो आप इससे बेटर है कि आप पहले ही तैयारी शुरू कर दो, jammu and kashmir की जीके हिस्ट्री कल्चर स्टार्ट कर दो, क्योंकि बाद में भी तो करना है, आज भी तो करना है, तो इससे बेटर है कि आप पहले ही स्टार्ट कर दो। ज्योग्राफी हिस्ट्री आपको तो ऑलमोस्ट कवर हो ही जाएगी और कल्चर भी हमने पढ़ाया ही है। तो ये हो गया बाबा डांसर। नेक्स्ट देखिए कोकरनाग। कोकरनाग जो वाटरफॉल है ये तो हमें पता है कि अनंतनाग डिस्ट्रिक्ट में लोकेटेड है। यस, अनंतनाग डिस्ट्रिक्ट में लोकेटेड है। Kokernag is collection of many small springs the merged into the largest fresh water springs of Kashmir. तो इसको कलेक्शन जो है बड़े छोटे छोटे स्प्रिंग्स की कलेक्शन है कोकरनाग, तो फिर बाद में एक बड़ा स्प्रिंग बनता है kashmir वैली में। Kokernag waterfalls is also known as पाप, पाप शुद्धन नाल, नद, नाड़, नाड़ इसको बोलते हैं। पाप शुद्धन नाड़ इसको बोलता है कि इसका मतलब है कि means the cleanness of the sins, जो भी इस वाटरफॉल में नहाएगा उसके पाप जो होंगे वो ख़त्म हो जाएंगे। अब ये भी एग्जामिनर डायरेक्ट आपसे पूछ सकता है कोकरनाग कहाँ पे है, पाप शोधन नाटक किसको बोला जाता है। अब यहाँ पे आता है बैरीनाग। बैरीनाग स्प्रिंग भी था, वाटरफॉल भी है, वेरी इंपॉर्टेंट, अनंतनाग डिस्ट्रिक्ट में है। और इसका मतलब होता है Verinag means the bluish snake. इस वाटरफॉल का क्या मतलब है, ब्लूइश स्नेक। एग्जामिनर ये क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है और ये जहांगीर द्वारा इसको बिल्ड किया गया है। और जहांगीर की विश भी थी कि इसको यहाँ पे दफना दिया जाए। अहरवाल वाटरफॉल, अहरवाल वाटरफॉल जो है दोस्तों, आप बोलोगे कि सर ये आपने डिस्ट्रिक्ट वाइज सीरीज़ में भी चीज़ें कंप्लीट की होंगी, तो दोस्तों की हैं हमने फ्रेंड्स, ये सारी चीज़ें डिस्ट्रिक्ट वाइज में कंप्लीट की हैं, बट एक्चुअल में एक पर्टिकुलर लेक्चर में चीज़ें आपको नहीं मिलेंगी। अगर आप जैसे स्प्रिंग ऑफ kashmir पे चले जाते हो, spring of, uh, waterfalls of jammu and kashmir चले जाते हो, तो ऐसे लेक्चर आपको नहीं मिलेंगे। इसलिए स्पेसिफिकली लेक्चर आपके लिए बनाए जा रहे हैं।
आप इनको मिस मत कीजिएगा। इसका पीडीएफ आपको टेलीग्राम पे मिल जाएगा, टेलीग्राम का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। सोबरीकूट इसका बोला जाता है कि नाइग्रा फॉल्स ऑफ kashmir, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नाइग्रा फॉल ऑफ kashmir जो है वो कौन से वाटरफॉल को बोला जाता है? तो अहरवाल, अहरवाल जो है कुलगाम डिस्ट्रिक्ट में लोकेटेड है। नंदी शूल वाटरफॉल ये भी काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, पुंछ डिस्ट्रिक्ट में है। Pir Panjal is the source of this waterfall, और पीर पंजाल जो है वो इसका सोर्स माना जाता है नंदी शूल का। डुड्डू, डुड्डू वाटरफॉल कहाँ पे है? ये उधमपुर डिस्ट्रिक्ट में है, बसंतगढ़ वाली साइड है, तो ये भी काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो ये छोटी-छोटी चीज़ें हैं जो कि काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट थी। Drung waterfall, Drung waterfall in Baramulla district, the frozen waterfall इसको बोला जाता है, गुलमर्ग बारामूला में ये लोकेटेड है, ठीक है। उसके बाद आता है टेंथ नंबर पे कांज चुबजी सुखनाग स्प्रिंग। कांज जुबजी जो वाटरफॉल है ये Sukhnag spring form a waterfall in Budgam district. और ये सुखनाग स्प्रिंग के बारे में मैंने आपको प्रीवियस लेक्चर में बताया होगा, तो आपने नहीं देखे हैं जीके ऑफ J&K की 2023 की प्लेलिस्ट बनी हुई है, इस पर क्लिक करो, आपको नए लेक्चर जो भी हमारे ऐड हो रहे हैं वो आपको दिख जाएंगे। Form a waterfall in Budgam district, Budgam district में आपको ये देखने को मिलता है कांजी छुप, कांज, कांज जुबजी, ये सुखनाग स्प्रिंग का ही मतलब स्प्रिंग इसको वाटरफॉल को बनाता है, तो जिसका नाम है कांजी जुबजी। तो ये 10 वाटरफॉल थे जो कि jammu kashmir में आपको देखने को मिलेंगे। एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी, तो ये चीज़ें काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाती हैं एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। सो यहाँ पे आप देख सकते हो कुछ क्वेश्चंस मैंने यहाँ पे रख लिए हैं, इनको आप देख सकते हो कि milky waterfall of J&K in which district, कौन सी डिस्ट्रिक्ट में है। मिल्की वाटरफॉल को हम क्या बोलते हैं, नूरी छाम के नाम से जानते हैं, तो वो आपको पुंछ डिस्ट्रिक्ट में लोकेटेड है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे आप इन क्वेश्चन के आंसर भी कर सकते हो, कमेंट बॉक्स में आप बता दीजिएगा कि, अ, नाइग्रा फॉल्स ऑफ kashmir कौन से वाटरफॉल को बोला जाता है, ये भी आपने कमेंट बॉक्स में बताना है। बाबा डांसर जो कौन सी डिस्ट्रिक्ट में लोकेटेड है, ये क्वेश्चन आए थे इसलिए मैं आपसे पूछे गए हैं। तो जो आपसे ये क्वेश्चन रखा गया था स्टार्टिंग में कि कौन से वाटरफॉल को आप blue, bluish snake in J&K बोला जाता है, जिसका मतलब the bluish snake in J&K है, तो वो कौन सा है? ड्रंग है, बेरीनाग है, कोकरनाग, सियाड़ बाबा। जो भी राइट ऑप्शन होगा कमेंट बॉक्स में आप सभी बता दीजिएगा, और इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा, नोटिफिकेशन बेल को ऑल पे क्लिक कर दीजिएगा ताकि हमारे एंड से कोई भी नया वीडियो आए उसका नोटिफिकेशन आप सबसे पहले रिसीव कर पाओ। सो इस वीडियो में बस इतना ही रखेंगे। Bye bye, take care, God bless you all of you.